रूस युक्रेइन जनका आज 99 वाद इन इस वीच रूस ने युएस की ओर से युक्रेइन की सेन्य साहता को लेकर चेताव नी दिये रूस के विदेश मंत्री सर्गोई लवरोग ने कहा की उक्रेइन की अमरीकी एडवांस रोकेट सिस्टम की सप्लाई से तीसरे देश के संघर्स में घसिट जाने का खतरा बढ़ जाएगा गुजरात के चर्चित पार्टिदार नेता हर्दिक पटेल आज भाजबा में शामिल होंगे एहंदाबाद के भाजपा काराल्य कमलम में मुख्य मंत्री वुपेंद्र पटेल पर्देश अध्यक्स सियार पार्टिल हर्दिक को पार्टी जोइन कराएंगे उधार मध्यपर्देश में नगरिय निगम चुनाव और अगले साल पर स्तालुक लिदाग सवा चुनाव में टिकट का सपना देख रहे नेता पुत्रों को भाजपा के राष्टे अध्यक्स जेपी नड़्डा ने बड़ा जटका दिया है बुद्भार को अपने भुपा सब्सक्राइट ने बीजेपी सरकार के समय हुए ब्रस्ट अचार हो उसमें आरूपी नेताओं के खिलाफ करवाई नहीं होने पर खुलकर नराजबी जताई और करवाई करने की मांग भारत में कोरोना वाइरस महमारी के मामलों में फिर बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है दे कुल 33 लाक से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है जबकी 11.083 अरब से ज़्यादा लोगों का वैक्सिनेशन हुआ है यह आकड़े जांस आपकिन्स उनिवस्टी ने साजा की है हॉलिवड के मशूर एक्टर जानी डैप और उनकी पूर पत्नी अंबर हाट के खिलाफ चल रहे हैं मानानी केस में वर्जीनिया की एक अदालत ने फैसला सुनाया छेफ्टे तक चले इस मुकदमों में जोनी डैप की जीत हुई डैप को हर जाने के तोर पर 15 मिलियन डोलर यानी की करीब 116 लाकरोड रुपे का मोहावजा मिलेगा फ्रेंच ओपन में मैं सिंगल्स में कैसपर रूड सेमी फाइनल में पहुँच गई है वे पहली बार किसी ग्रेंट स्लम के सेमी फाइनल में परवेश करने वाले खिलाड़ी वने वहीं वीमिन सिंगल्स में वर्ड नमबर एक इगा स्वेट एक भी सेमी फाइनल में पहुंच गई हैं खेले गई क्वाटर फाइनल मुकाबले में रूड ने होल गर रून को 6-1, 4-6, 7-6, 6-3 से हराया देल कंप्री ने आज सुबा 6 बजे पेट्रोल डीजल के दाम चारी कर दी हैं आज लगातार बारवी दिन पेट्रोल डीजल के दाम इस्थिर रखे गए हैं दिन गुरुवार को मामुली बढ़त के साथ खुले सेंसेक्स एक्टेक्यतर 0.04 पॉइंट या 0.31 परसेंट की ग्रावट के साथ 55210.13 ओल्ड निफ्टी 58.90 पॉइंट या 0.36 परसेंट की गिरकर 16470.90 पर खुला